आदो बेत्युई को रहा है विडियों पर आप दिखरें हमारे यूटीब चैनल चो दोस्तों सभी का हमारा इस चैनल पर बहुत सबूद सो आढ़ दोस्तों आज के स्वीडियो में यहाँ पर हम बात करने हो ले बारे में बारे में बारे में रेड्मी के अपर ऑफिसली चाइना वे जो लांच हो चुका है और आध के विदियो में यहां पर हम विदियो फिचर के बारे में जानेंगे जोड जाहिए और यहां पर मैं शूरू करता हूं रद्मी के थो के स्पारिश के बारे में बात करूंगा लेकिन इंडिया के अंदर अभी फिलाल के लिए 5G अवेलिवल ने है तो आप इंडिया में फाइजी वर्जन नहीं आएगा लेकिन फ्यूचर में पर फिर से रेड्मी ने कल्टी मार दिया है क्योंकि के 20 चीशी से अंदर फर्स ताइम अवर्स अर्पार्वान आपको एमुलर्ट स्क्रीन देखने को मिल ने वाला था जो कि बेजल्स डिस्पले आपको देखने मिल जाता था इंडिप्ले फिंगर्पिंट स्क्यानर मिल जाता लेकिन याप रेड्मी के अंदर आपको IPS LCD स्क्रीन मिल जाती है लेकिन यह पर घबराने वाली बात नहीं है क्योंकि इसके अंदर आपको 120 हर्स का यह आपको रिफ्रेश्च रेट मिल रहा है जो कि HDR 10 को सपोर्ट करता है जो कि मेरा जो रेड्मी इसके विविंग इंगल समय कि इसके डिश्प्लेट जो अब बढ़र सकते हैं तो डिजाइन इसके बाइद है फिंगरप्रिंट को ना पीचे रखा गया है इस बाढ़ है इस बार फिंगर्प्रिंट प्लेस्मेंट जो ऑवर बटन की पास ही ईघ़न आगहाए तो ऑगर आप अब रेड्मी भी कर रहा है डेड्मी ने कि Y30 को या पर fingerprint जो प्लेस्मेंट जो पाउर बटन के पास रख दिया है ना in-display ना पीछ टार्गली बाजर में लगा दिया है अब बात करते हैं क्यामरा को लेकर तो क्यामरा यहां पर हम बात करें पीछे की तरफ कारा में तरह जहां जहां पर पर आपको आर्ट यहां सैंसर लेकिन अब जो ररे आने 686 sensor जहांपर आपको complete वेजल मतलब complete आपको अच्छी कासे क्वालिटी के इमेजेस यहां पर देखने को मिलने वाले हैं तकडी फोटो मिलने वाले 64 मेगा प्रिसल सोनी सेंसर इस बार आने वाला है तो के लिए मैं तो बहुत ही बड़ा excited हो अब बात कहलें फ्रांन फेसिंग क्या मरे में तो ब्रांट फेसिंग कामरे में बहुत- ही बड़ा अपडेट कर दिया है इस बार संसंग ने जो स्रूइड नियुक्राप्र एंटमों को कॉपी किया है अलेक से लेंस रख दिया है इसी डिवाइस के अंदर तो दूस्तों यहां पर क्यामरा हो गया डिजाइन हो गया डिस्प्ले हो गया अब बात करते हैं प्रोसर को लेकर तो यह पर दोनों के 30 और स्मार्टफोन की प्रोसर है तो कि यहां पर मेरी अकॉर्डिंग ठीक है अवरेज यह मतला की जो इसके प्राइस पॉइंट पर डिपेंड होगा कि इसका जो कितना यहां पर बेनिफिट रहेगा इंडियन कस्टोमर्स के लिए क्योंकि आपको पता ही हो कि रेड्मी के कि मैं ज़रूर से रेकमेंड करता हूँ एक अगर आप रेड्मी स्मार्टफोन लेना चाहते हो तो डिस्क्रिशन में लिंक है तो रेड्मी के टॉन्ट याप बीसार के अंदर शीवी पर्चेस कर सकते हो तो यहां पर बात करते हैं के 30 की प्राइसिंग को लेकर तो कि सो यहां पर अपर आप कर सकते हो कि फबरवरी के मंत में इंदिया में देखने को मिल सकता है विद अडिशनल माई स्मार्ट वाच जो कि वो भी आ सकता है ऐसी मेरी एक्षपेटेशन है तो दूस्तों यह था कंप्लेट रिव्यू फॉर रेड्मी के थटी जो कि आने वाला स्मार्टफोन है रेड्मी की तरफ से इंडिया के अंदर आपके क्या रहा है इसी स्मार्टफो तो आज का वीडियो एंड करते हैं अच्छा लगें तो लाइक करना शेयर करना कमेंट करना ने वह तो चनल को सब्सक्राइब कर लेना मैं मैं में तो एक और नेक्स सैटिंग विडियो में तो तक लिए बाई टेक केर अला आपीस से यह ने नेक्ट वान